नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे थे कक्षा छह से लेकर कक्षा बारह तक राजस्थान अध्ययन नवीन पाठ्यक्रम के अनुसार। दोस्तों आज हमारी रहेगी कक्षा सात के अंदर नेक्स्ट क्लास, जिसके अंदर अध्याय रहेगा अध्याय नंबर पांच, नम, नाम है आपके राजस्थान में व्यापार। दोस्तों यहां पर राजस्थान में व्यापार इसका नाम दिया गया है और इसके अंदर हम पढ़ने वाले हैं कृषि आधारित उद्योगों के बारे में, आयात निर्यात के बारे में। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा और कृषि आधारित राजस्थान के जो भी उद्योग है वो आपको इस अध्याय के अंदर देखने को मिलेंगे। तो अंत तक मेरे साथ बने रहें। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मित्रों आप सभी से कहना चाहता हूं, अगर आप साथ में नोट्स बना रहे हैं तो प्रतिदिन की क्लास के नोट्स बनाते जाइए और जिनको सीधी पीडीएफ चाहिए मित्रों वो Kuchaman online classes app download करके स्टोर से प्राप्त कर सकते हैं। वहां पर जैसे ही क्लास होगी आपको उसकी पीडीएफ वैसे ही मिलती रहेगी दोस्तों। तो चलते हैं, एक बार सभी साथी जल्दी से शेयर कर दे क्लास को। आज हम देखने वाले हैं राजस्थान में व्यापार और सबसे पहले इसके अंदर हमारे रहेगा कृषि आधारित उद्योग। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, कृषि आधारित बड़े उद्योग, फिर लघु एवं मध्यम उद्योग देखेंगे। तो चलिए मित्रों, राजस्थान में कृषि आधारित उद्योगों सूती वस्त्र उद्योग एवं चीनी उद्योग है जो क्या है, प्रमुख है। राजस्थान में जो कृषि आधारित उद्योग है उनके अंदर सूती वस्त्र उद्योग और चीनी वस्त्र चीनी उद्योग, ये दोनों क्या है, मुख्य उद्योग है। और इनके बारे में हर बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन देखने को मिल जाता है कि सूती वस्त्र में कहां कहां पर मिले हैं और चीनी उद्योग के अंदर कहां कहां पर मिले हैं। फिर मध्यम जो उद्योग है, लघु उद्योग है, उनके बारे में कौन कौन से उद्योग राजस्थान में कार्यरत है उनके बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले चलते हैं सूती वस्त्र उद्योग की ओर। देखिए मित्रों, सूती वस्त्र उद्योग राजस्थान का प्राचीन, परंपरागत, संगठित एवं सर्वाधिक रोजगार देने वाला सबसे बड़ा कृषि आधारित उद्योग है। राजस्थान का सबसे प्राचीन उद्योग, राजस्थान का परंपरागत उद्योग, राजस्थान का सबसे संगठित उद्योग, राजस्थान का सर्वाधिक रोजगार देने वाला उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग है। इसमें से जो क्वेश्चन आया है वो ये आया हुआ है, पहला तो ये, राजस्थान में सर्वाधिक रोजगार देने वाला उद्योग कौन सा है? कौन सा है मित्रों? सूती वस्त्र उद्योग। या इस प्रकार पूछ ले, कृषि आधारित सर्वाधिक रोजगार देने वाला उद्योग या कृषि आधारित सबसे संगठित उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग है।
राजस्थान में प्रथम सूती वस्त्र mill the Krishna mills limited की स्थापना ब्यावर के अंदर अठारह में की गई थी। तो राजस्थान में जो प्रथम सूती वस्त्र मिल है वो कौन सी है? The Krishna mills limited. कहां पर? ब्यावर अजमेर। कब? अठारह में इसकी स्थापना की गई थी। अब देखते हैं राजस्थान के अंदर कार्यरत सूती वस्त्र की जो मुख्य छह मिलें हैं उनके बारे में। तो राजस्थान की सूती वस्त्र मिलें और उनमें एक नंबर पे आती है हमारी जो हमने देखी द कृष्णा मिल्स लिमिटेड. कहां पर है ये? ब्यावर अजमेर के अंदर। स्थापना कब की गई? अठारह ईस्वी में। राजस्थान की प्रथम मिल एवं सर्वाधिक करगे इसके अंदर कार्य करते हैं दोस्तों। तो राजस्थान की प्रथम मिल कौन सी है सूती वस्त्र की? The Krishna mills limited, Beawar Ajmer. दोस्तों आगे चलिए, दो नंबर पे जो सूती वस्त्र की मिल आती है वो है आपकी महाराजा उमेद मिल। है कहां पर ये? ये है पाली के अंदर। इसकी स्थापना कब हुई? 1942 के अंदर। और सर्वाधिक सूती वस्त्र उत्पादक मिल, पहली मिल, पहली मिल तो दी कृष्णा मिल्स लिमिटेड है जहां पर सर्वाधिक करगे, लेकिन सर्वाधिक सूती वस्त्र उत्पादक मिल की बात करें ना तो होगी आपकी महाराजा उमेद मिल पाली वाली, स्थापना जिसकी 1942 के अंदर हुई। यह है महाराजा उमेद मिल। तीन नंबर पे जो हमारी मिल आएगी वो आएगी आदित्य मिल्स। कहां पर है ये? किशनगढ़ अजमेर के अंदर। किशनगढ़ एशिया की सबसे बड़ी मार्बल मंडी, वहां पर स्थित है ये। स्थापना कब की गई इसकी? 1960 ईस्वी के अंदर। तो वापस देखिए, द कृष्णा मिल्स है उसकी स्थापना हुई थी अठारह में। दूसरी मिल थी हमारी महाराजा उमेद मिल्स जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1942 में। तीसरी आई है आदित्य मिल्स, इसकी स्थापना कब हुई है? 1960 के अंदर। याद रखना है। दूसरी बड़ी सूती वस्त्र उत्पादक मिल, यानी कि राजस्थान में दूसरी बड़ी सर्वाधिक सूती वस्त्र उत्पादक मिल के अंदर दूसरी यह है, पहली थी हमारी महाराजा उमेद सिंह मिल। दोस्तों आगे चलिए चौथी मिल की ओर चलते हैं। तो चौथी आती है हमारी एडवर्ड मिल्स। ये कहां पर है? ब्यावर अजमेर के अंदर है। एडवर्ड मिल्स है ब्यावर अजमेर में। इसकी स्थापना कब की गई? 1906 ईस्वी में। कब की गई थी इसकी स्थापना? 1906 के अंदर। पांचवी है विजय कॉटन मिल, कहां पर है? विजयनगर अजमेर के अंदर। और छठवीं है महालक्ष्मी कॉटन मिल, इसके ये कहां पर है? ब्यावर अजमेर के अंदर। तो यहां से देखिए एक मिल हमारे पाली में आई है, बाकी सभी the Krishna mills, Aditya mills, Edward mills, Vijay cotton mills और महालक्ष्मी कॉटन मिल्स। ये पांच मिलें आपके अजमेर जिले में। जो महाराजा उमेद सिंह मिल थी वो थी पाली के अंदर। तो ये थी सूती वस्त्र की लिमिटेड मिलें। अब बात कर लेते हैं सहकारी मिलें कौन कौन सी है। सहकारी सूती वस्त्र की मिलें कहां पर है? एक है गुलाबपुरा भीलवाड़ा के अंदर, एक है हनुमानगढ़ में और एक है गंगापुर भीलवाड़ा के अंदर। तीन सहकारी मिले हैं, एक गुलाबपुरा भीलवाड़ा, एक हनुमानगढ़, तीसरी है गंगापुर भीलवाड़ा के अंदर। अब देखिए मित्रों, जो गुलाबपुरा भीलवाड़ा वाली है इसकी स्थापना हुई थी 1965 में। हनुमानगढ़ वाली की स्थापना कब हुई है? 1978 के अंदर। और गंगापुर भीलवाड़ा वाली है इसकी स्थापना 1981 में। ये तीनों की तीनों मिलें थी ना, ये सहकारी क्षेत्र की मिलें हैं। 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को इन तीनों मिल्स के साथ मिलाकर स्पिन फेड की स्थापना की गई है। इन तीनों मिलों को एक साथ मिलाकर स्पिन फेड की स्थापना 1 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को की गई। अब क्वेश्चन कौन सा बनेगा? स्पिन फेड की स्थापना में निम्न में से कौन सी मिल सम्मिलित नहीं है? तीन मिलें ये है आपके सामने, और चौथी अगर आपको दे दें कि आदित्य मिल्स, तो याद रखना है मित्रों। आगे चलिए, अब थोड़ी सी नॉर्मल जानकारी जहां से एग्जामों में आप क्वेश्चन देखते हैं। भारत की देख लें तो भारत की प्रथम सूती वस्त्र मिल सन 1818 के अंदर दूसरी कोलकाता के अंदर स्थापित की गई। भारत की प्रथम सूती वस्त्र मिल 1818 ईस्वी में दूसरी कोलकाता में स्थापित की गई, जो क्या रही आपकी? असफल रही। वास्तविक प्रथम सूती वस्त्र मिल जो सफल रही वही वास्तविक है। तो प्रथम सूती वस्त्र मिल वास्तविक है, वो मुंबई में स्थापित की गई कब? अठारह सौ चौपन के अंदर। इंपॉर्टेंट चीजें ये आपके लिए। अब देखते हैं सूती वस्त्र उद्योग से रिलेटेड कुछ तथ्य जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। पहला देखिए, सूती वस्त्रों की राजधानी किसको कहा जाता है हमारे देश में? मुंबई को कहा जाता है। सूती वस्त्रों की राजधानी मुंबई। भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? अहमदाबाद को कहा जाता है। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है। उत्तरी भारत का मैनचेस्टर कानपुर को कहा जाता है और दक्षिणी भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद, उत्तरी भारत का कानपुर और दक्षिणी भारत का कोयम्बटूर, इनको कहा जाता है मैनचेस्टर।
अब देखिए, सूती वस्त्र उद्योग भारत का सबसे संगठित प्राचीन व परंपरागत उद्योग है। जिस प्रकार राजस्थान का सबसे संगठित प्राचीन व परंपरागत उद्योग है, उसी प्रकार ये भारत का भी संगठित प्राचीन व परंपरागत उद्योग है दोस्तों। यहां से जो साथी नोट्स बना रहे हैं स्क्रीनशॉट ले लें, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस आपका जो आपको स्क्रीन दिखाई दे रही है यहां से पूछे जा सकते हैं। आगे चलिए राजस्थान के बारे में देख लें तो राजस्थान में भीलवाड़ा, भीलवाड़ा नाम आया है। अब इसको क्या क्या कहते हैं देखिए, राजस्थान का मैनचेस्टर कहते हैं, राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी कहते हैं, राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी भीलवाड़ा को कहा जाता है। आगे देखिए, पावर लूम मेगा क्लस्टर कहां पर? भीलवाड़ा में। कंप्यूटर एडेड डिजाइन सेंटर कहां पर? भीलवाड़ा में। कंप्यूटर एडेड डिजाइन सेंटर कहां पर? भीलवाड़ा में। वस्त्र निर्यातक शहर का दर्जा, वस्त्र निर्यातक शहर का दर्जा किसको है? भीलवाड़ा को है। तो पांच क्वेश्चन बने, पहला राजस्थान का मैनचेस्टर, दूसरा राजस्थान का टेक, राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी, तीसरा पावरलूम मेगा क्लस्टर कहां पर है, चौथा कंप्यूटर एडेड डिजाइन सेंटर कहां पर है, और पांचवा राजस्थान का वस्त्र निर्यातक शहर का दर्जा किसको है? भीलवाड़ा को है। पांच क्वेश्चन एक आंसर सिर्फ भीलवाड़ा दोस्तों। राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? भिवाड़ी को कहा जाता है। राजस्थान का, राजस्थान का नवीन मैनचेस्टर कहां है? भीलवाड़ा है। समझे मित्रों? अब मित्रों हमने यहां पे देखिए अजमेर पाली में लगभग सभी मिलें थी, इनके अलावा भी राजस्थान में मिले हैं, छोटी सूती वस्त्र मिले, जैसे आपकी बात करें कोटा में, चित्तौड़गढ़ में, जयपुर में, श्रीगंगानगर में, भीलवाड़ा में, यहां पर भी आपको क्या मिलेगी? सूती वस्त्र की मिले मिलेगी दोस्तों। यह था सूती वस्त्र उद्योग। एक बार जो साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो कमेंट करके बता दें मेरे को कैसा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा है तो मित्रों इतना अनुरोध आपसे मेरा भी है कि शेयर जरूर कर दें एक बार। आगे चलिए और देखते हैं चीनी उद्योग। चीनी उद्योग कृषि आधारित दूसरा बड़ा उद्योग है चीनी उद्योग। कृषि आधारित दूसरा बड़ा उद्योग कौन सा उद्योग? चीनी उद्योग है। देखिए सर्वाधिक चीनी उत्पादन करता है ब्राजील और दो नंबर पे आता है इसके अंदर भारत। सर्वाधिक चीनी उत्पादन में एक नंबर ब्राजील, दो नंबर भारत दोस्तों। उपभोग की दृष्टि से प्रथम है भारत। चीनी उपभोग की दृष्टि से भारत पहले स्थान पर है। भारत का प्रथम चीनी उद्योग बेतिया बिहार के अंदर स्थापित किया गया था। भारत का प्रथम चीनी उद्योग कहां पर? बेतिया बिहार के अंदर स्थापित किया गया था। ये जो भारत के बारे में यहां से मैं जानकारी दे रहा हूं ना मित्रों, ये आपकी क्लास की जो किताब है class 7 की उसमें नहीं मिलेगी, एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए दे रहा हूं आपको, हर जानकारी मिलती रही।
भारत में सर्वाधिक चीनी उत्पादन कहां पर होता है? महाराष्ट्र में। दो नंबर है इसमें उत्तर प्रदेश। अगर क्वेश्चन बनकर आ जाए कि क्वेश्चन बनकर आ जाए भारत में सर्वाधिक चीनी उत्पादन किस राज्य से होता है, तो महाराष्ट्र करना है। और भारत में सर्वाधिक चीनी की मिलें कहां पर है? यह भी कहां पर आपके महाराष्ट्र के अंदर स्थित है दोस्तों। अब देखिए, अब देखते हैं राजस्थान में चीनी की मिलें कौन कौन सी है। तो चलिए मित्रों, राजस्थान में चीनी की मिलें, पहली मिल मेवाड़ शुगर मिल्स, कहां पर? पहली बात तो ये निजी क्षेत्र की मिल है, मेवाड़ शुगर मिल्स है ना, ये निजी क्षेत्र के अंदर स्थित है दोस्तों। है कहां पर? भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में, भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में है। स्थापना कब की गई? 1932 ईस्वी के अंदर। और यह है राज्य की प्रथम चीनी मिल। राज्य की प्रथम चीनी मिल कौन सी है? मेवाड़ शुगर मिल्स है, भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में स्थित है। निजी क्षेत्र के अंदर यह चीनी निर्माण का कार्य करती है दोस्तों। 1932 में इसकी स्थापना की गई। आगे चलिए, दूसरी जो चीनी मिल आती है राजस्थान के अंदर, वो आती है आपकी Rajasthan state Ganganagar sugar mills. Rajasthan state Ganganagar sugar mills, यह है सार्वजनिक क्षेत्र की है मित्रों। क्या है? सार्वजनिक क्षेत्र की है। कहां पर? नाम गंगानगर आ गया तो गंगानगर के अंदर ही है। स्थापना कब हुई? 1945 में। मेवाड़ शुगर मिल की स्थापना कब हुई थी? 1932 में हुई थी उसकी स्थापना। इसकी स्थापना हुई है 1945 में। चुकंदर से चीनी बनाई जाती है यहां पर, गन्ने से तो बनाई जाती है, लेकिन चुकंदर से भी यहां पर क्या है, चीनी निर्माण किया जाता है दोस्तों। गन्ने के सिरे से देसी शराब भी बनाई जाती है यहां पर। जैसे हम चीनी निकाल लेते हैं गन्ने से, जो रस निकाल लेते हैं, उसके बाद जो सीरा बचता है उससे देसी शराब Rajasthan state Ganganagar sugar mills के अंदर बनाई जाती है। इसे गंगानगर से हटाकर कमानीपुरा श्री करणपुर में स्थानांतरित किया जा रहा है। वर्तमान में गंगानगर में है तो गंगानगर से बाहर इसको निकाला जा रहा है। 2015 से रॉयल हेरिटेज लिकर का पुनः उत्पादन प्रारंभ कर दिया है। पहले रॉयल हेरिटेज लिकर का ही उत्पादन करती थी Rajasthan state Ganganagar sugar mill, बाद में इसको बंद किया गया, चीनी उत्पादन शुरू किया गया। 2015 से वापस छोटे स्तर पर रॉयल जो हेरिटेज लिकर है उसका उत्पादन इसने शुरू कर दिया है दोस्तों। चलिए तीसरी शुगर मिल की ओर। तीसरी है आपकी केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स, ये सहकारी क्षेत्र के अंतर्गत है। है कहां पर? बूंदी में। स्थापना कब की गई? 1965 के अंदर इसकी स्थापना की गई।
तो चीनी उद्योगों की बात करें तो तीन मिले हैं, मेवाड़ शुगर मिल्स 1932 में स्थापना, Rajasthan state Ganganagar sugar mills इसकी स्थापना 1945 में, और केशोराय पाटन सहकारी शुगर मिल्स जिसकी स्थापना 1965 में की गई दोस्तों। तो सूती वस्त्र और चीनी उद्योग ये क्या है, बड़े उद्योगों में आते हैं। जो हमारे खनिज, जो हमारे क्या है कृषि आधारित उद्योग है, उनमें बड़े उद्योगों में इनको सम्मिलित किया जाता है। अब वह मध्यम व लघु उद्योग में किनको सम्मिलित किया उनकी बात करते हैं। तो मध्यम व लघु उद्योग सबसे पहले आ रहा है वनस्पति घी उद्योग। कौन सा है? वनस्पति घी उद्योग दोस्तों। राज्य में पहला वनस्पति घी बनाने का कारखाना भीलवाड़ा में स्थापित किया गया था। वनस्पति घी बनाने का पहला कारखाना भीलवाड़ा में स्थापित किया गया था, असफल रहा। अन्य कारखाने देख ले मित्रों, महाराज छाप शुद्ध वनस्पति घी, महाराज छाप शुद्ध वनस्पति घी कहां पर है यह कारखाना या मिल? यह विश्वकर्मा जयपुर के अंदर है। आमेर छाप शुद्ध वनस्पति घी यह है जोटवाड़ा जयपुर में, और केसर छाप शुद्ध वनस्पति घी यह है निवाई टोंक के अंदर। यह है मुख्य आपके वनस्पति घी के उद्योग दोस्तों। महाराज छाप शुद्ध वनस्पति घी है विश्वकर्मा जयपुर, आमेर छाप शुद्ध वनस्पति घी है जोटवाड़ा जयपुर, केसर छाप शुद्ध वनस्पति घी है निवाई टोंक के अंदर। आगे चलिए, आगे आता है हमारा तेल गाणी उद्योग। कौन सा है मित्रों? तेल गाणी उद्योग। देखिए वीर बालक छाप सरसों का तेल, इसका कारखाना है जयपुर के अंदर। उद्योग कहां पर है? जयपुर में। इंजन छाप सरसों का तेल, इसका उद्योग कहां पर है? भरतपुर में। ये तेल घानी तेल आता है ना मित्रों, उसके उद्योग है। रेशम उद्योग उदयपुर व बांसवाड़ा में। रेशम उद्योग कहां कहां पर है? उदयपुर व बांसवाड़ा के अंदर कार्यरत है दोस्तों। अब बात करते हैं कागज उद्योग की। कागज उद्योग है देखिए कुमारप्पा कागज शोध संस्थान जो सांगानेर जयपुर के अंदर है। कुमारप्पा कागज शोध संस्थान सांगानेर जयपुर में है, जहां पर हस्त निर्मित कागज का निर्माण किया जाता है दोस्तों। आगे चलते हैं तो हमारे आते हैं गोंद उद्योग। ये कहां पर है? बाड़मेर का चौहटन क्षेत्र गोंद उद्योग के लिए देश भर में प्रसिद्ध है। बाड़मेर का जो चौहटन क्षेत्र है मित्रों, बाड़मेर का कौन सा क्षेत्र? चौहटन क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? यह गोंद उद्योग के लिए प्रसिद्ध है मित्रों। यहां पर गोंद ये वृक्षों पे लगता है, तो यहां पर गोंद उतारने का कार्य मेघवाल व मुसलमान जाति के द्वारा किया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम के अंदर आ सकता है आपके। इसके अलावा बात करें हम माचिस उद्योग की, तो माचिस उद्योग है, इसकी सर्वाधिक इकाइयां अलवर के अंदर है। मैंने बताया नहीं है लेकिन सुन लो, माचिस उद्योग की सर्वाधिक इकाइयां कहां पर है? अलवर में है दोस्तों। कोटा उदयपुर के अंदर भी इसकी इकाइयां हैं। लाख उद्योग की बात करें हम, लाख उद्योग जयपुर और जोधपुर में सर्वाधिक लाख की चूड़ियां बनाई जाती है। कहां पर? जयपुर और जोधपुर के अंदर सर्वाधिक लाख की चूड़ियां बनाई जाती है। शहद मधुमक्खी पालन है, तो अगर आपके फूल फल फूल होंगे तभी मधुमक्खियां रहेगी, तो ये भी एक कृषि आधारित उद्योग माना जाता है। ये थे आपके कृषि आधारित उद्योग दोस्तों। अब देखिए राजस्थान की औद्योगिक नीतियां, पांच औद्योगिक नीतियां हैं, कब कब आई, नॉर्मल जानकारी के लिए लेकर आया हूं मित्रों। प्रथम औद्योगिक नीति 24 जून 1978 को लागू की गई। द्वितीय नीति घोषित दिसंबर 1990 में हुई और लागू की गई अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में। तृतीय औद्योगिक नीति 15 जून उन्नीस सौ चौरानवे को लागू की गई। चतुर्थ औद्योगिक नीति 4 जून उन्नीस सौ अंठानवे को लागू की गई और पंचम औद्योगिक नीति 1 जुलाई 2019 को लागू की गई। वर्तमान में पंचम औद्योगिक नीति 2019 वाली लागू है दोस्तों। अब बात करते हैं राजस्थान में व्यापार के अंदर आता है हमारा आयात और निर्यात दोस्तों। देखिए किसको आयात कहते हैं, किसको निर्यात कहते हैं, किसको अंतर्राज्यीय व्यापार कहते हैं, किसको अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं, राजस्थान किस किस का व्यापार करता है, इनके बारे में। अन्य देश या राज्यों से वस्तुओं को मंगवाना क्या कहलाता है? आयात कहलाता है। अगर आप अमेरिका, जापान से कोई चीज मंगवा रहे हैं, या अगर आप मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, पंजाब या किसी भी राज्य से कोई चीज मंगवा रहे हैं, वो कहलाएगी आयातित, यानी आयात दोस्तों। अन्य देश या राज्यों को वस्तुएं वस्तुओं भेजना निर्यात कहलाता है। अन्य राज्य को आप क्या करते हैं, वस्तुएं भेजते हैं। जैसे आपने यहां से गुजरात कोई वस्तु भेजी, या भारत ने क्या किया, जापान या चीन कोई वस्तु भेजी, तो वो क्या होगा भारत के लिए, निर्यात होगा दोस्तों। एक राज्य का अन्य राज्यों से व्यापार अंतर्राज्यीय व्यापार कहलाता है। राज्यों का राज्यों के साथ व्यापार अंतर्राज्यीय व्यापार होता है, और एक देश का अन्य देशों से व्यापार अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है। राज्यों का राज्यों से, अंतर्राज्यीय, देश का देशों से क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होगा दोस्तों।
आगे चलिए, आगे देखिए, राजस्थान है जो सरसों, गंवार, अजवाइन, धनिया, मेथी, इसबगोल, ऊन उत्पादन में क्या है, अग्रणी राज्य है। इनके अंदर राजस्थान क्या है, अग्रणी। सरसों है, गंवार है, अजवाइन है, धनिया है, मेथी है, इसबगोल है, ऊन है उत, इनके उत्पादन में। राजस्थान में मुख्यतः कपड़ा, जवाहरात, आभूषण, संगमरमर, ग्रेनाइट, अभ्रक, ऊन आदि को दूसरे देशों को निर्यात किया जाता है। क्या क्या? कपड़ा है, जवाहरात है, आभूषण है, संगमरमर है, ग्रेनाइट है, अभ्रक है, ऊन है, इनको क्या करता है, इसबगोल जो ऊपर दिया ना, गंवार, सरसों, अजवाइन, धनिया, मेथी, इसबगोल, ऊन, ये सभी क्या करता है राजस्थान निर्यात, यानी किसी दूसरे राज्य को या भारत अगर किसी दूसरे देश को भेजता है तो राजस्थान इसमें भेजता है दोस्तों। आगे एक चीज आती है आपकी प्रसंस्करण। क्या होती है ये प्रसंस्करण, क्या होता है, इंपॉर्टेंट चीज है आपके लिए। देखिए, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कृषि उत्पादों को, विशेषकर वे प्रक्रिया जिसमें कृषि उत्पादन कौन से, वे उत्पाद जो शीघ्र ही क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, को क्या किया जाता है, को खाद्य पदार्थ के रूप में रूपांतरित किया जाता है। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा कृषि उत्पाद जो जल्दी खराब होते हैं उनको खाद्य पदार्थों में रूपांतरित किया जाता है, जिससे कि उनका लंबे समय तक उपयोग हो सके, यही कहलाता है प्रसंस्करण दोस्तों। यह था हमारा अध्याय नंबर पांच। क्लास में डटे रहे, अब मैं लेकर आऊंगा क्वेश्चन आंसर और आपको बताना है उनका उत्तर दोस्तों। तो चलिए क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बोल रहा हूं मैं, आपको उत्तर कमेंट करके देना है। वस्त्र नगरी के नाम से कौन सा जिला जाना जाता है? वस्त्र नगरी के नाम से ऑप्शन पहला है आपका अजमेर, दूसरा है आपका कोटा, तीसरा ऑप्शन है आपका, तीसरा है नागौर और चौथा ऑप्शन है आपका भीलवाड़ा। वस्त्र नगरी के नाम से कौन सा जिला जाना जाता है? कमेंट करके बता दें वस्त्र नगरी के नाम से। आगे चलिए मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपका आता है आदित्य मिल्स। आदित्य मिल्स है वो कहां पर है? आदित्य मिल्स सूती वस्त्र उद्योग है, आदित्य मिल्स ये कहां पर है? ऑप्शन पहला आपका है ब्यावर, ऑप्शन पहला है ब्यावर, ऑप्शन नंबर दो है पाली, ऑप्शन नंबर तीन है आपका किशनगढ़, ऑप्शन नंबर चार में चलिए, ऑप्शन नंबर चार है आपका भीलवाड़ा। बताइए मित्रों, आदित्य आदित्य मिल्स है जो कहां पर है? अब देखिए जो पहला है आपका, पहला क्वेश्चन था वस्त्र नगरी के नाम से कौन सा जिला जाना जाता है? कौन सा जाना जाता है? भीलवाड़ा। भीलवाड़ा को जाना जाता है, राजस्थान का मैनचेस्टर या राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी, समझे मित्रों।
दूसरा था हमारा कि आदित्य मिल्स है वो कहां पर है? आदित्य मिल्स है किशनगढ़ के अंदर। कहां पर है? किशनगढ़ के अंदर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आपका, वो आ रहा है कि Mewar sugar mill, Mewar sugar mill है जो किस जिले में? मेवाड़ शुगर मिल किस जिले के अंदर है? पहला है अजमेर आपका, दूसरा है आपका पाली, तीसरा आपका आ रहा है वो तीसरा आ रहा है आपका अजमेर, पाली, चित्तौड़ ले लेते हैं, और चौथा बताइए आपका चौथा है उदयपुर। तो आपको यहां पर यह बताना है कि मेवाड़ शुगर मिल्स है ये कहां पर है, कमेंट कर दे मित्रों जल्दी से। और दूसरा क्वेश्चन देख लें इसी के साथ। दूसरा क्वेश्चन है आपका वो ये है कि राज्य स्तरीय निर्यात पुरस्कार योजना के तहत कितने श्रेष्ठ निर्यातकों को पुरस्कृत किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसका उत्तर अभी तक मैंने बताया नहीं है, अब बता देता हूं। 35 लिख लो मित्रों, 35 यानी राज्य स्तरीय निर्यात पुरस्कार योजना है ना, राज्य स्तरीय निर्यात पुरस्कार योजना के तहत 35 जो उद्यमी है उनको श्रेष्ठ निर्यातकों के तौर पर पुरस्कृत किया जाता है। अब बात कर लें पहले क्वेश्चन की, तो मेवाड़ शुगर मिल है चित्तौड़गढ़ के भोपाल सागर में, चित्तौड़गढ़ के भोपाल सागर के अंदर स्थित है दोस्तों। यह था आज हमारा अध्याय नंबर 5 मित्रों। कैसा लगा आपको एक बार जल्दी से कमेंट करके बता दें। वीडियो को लाइक और सभी आशा, आशा आपसे यही है कि अधिक से अधिक शेयर करोगे ही, तो अधिक से अधिक शेयर कर देना मित्रों। जो भी एग्जामें आ रही है आपके सामने उनके लिए ही ये क्लासें चल रही है और बहुत डीपली क्लासें मैं आपके सामने लेकर आने का प्रयास कर रहा हूं दोस्तों। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।